नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुशील और स्वागत है आप सभी का SKstudytimes के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में भी हम लोग देखेंगे चुंबकत्व यानी कि magnetism. जी हाँ, magnetism के 40 ऑब्जेक्टिव questions देखेंगे जो हमारे exams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और सारे प्रश्न जो साथियों है वह पिछले exams के पूछे गए सारे प्रश्न हैं। तो आने वाले जो हमारे exams हैं RRB, NTPC, group D, SSC, MTS, CHSL, CGL, bank, police and other state exams, शिक्षक, पटवारी, ठीक है, तो सभी exams के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप यहां से अपनी अगर कोई भी exams की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी यहां से प्रिपरेशंस को चेक कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलते हैं आज की questions की ओर। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, इनमें से अगर राइट आंसर जानते हैं तो आप कमेंट जरूर कर लेंगे। ठीक है, तो प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, अस्थायी चुंबकन किस स्थिति में किया जा सकता है? ढलवा लोहा, पिटवा लोहा, कच्चा लोहा या इस्पात। तो अस्थायी चुंबकन जो है साथियों किस स्थिति में किया जाता है? तो राइट आंसर यहाँ से क्या आएगा? ऑप्शन नंबर डी इस्पात। जी हाँ, ऑप्शन नंबर यहाँ से डी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे और ये रहा नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। जी हाँ फ्रेंड्स, अस्थायी चुंबक बनाए जाते हैं। राइट आंसर अगर आप जानते हैं तो कमेंट जरूर कर लेंगे। अस्थायी चुंबक जो बनाया जाता है साथियों वह किसके बनाए जाते हैं? इस्पात के, नर्म लोहे के, कच्चा लोहा के या चांदी के? जी हाँ फ्रेंड्स, तो अस्थायी चुंबक जो बनाए जाते हैं वह बनाए जाते हैं नर्म लोहे के। सभी को पता होगा ये आंसर। ऑप्शन नंबर यहाँ से बी राइट आंसर। जी हाँ friends, option number B right answer हो जाएगा। और अपने फ्रेंड्स के बीच भी शेयर कर लेंगे साथियों, ताकि आपके फ्रेंड्स भी इन वीडियो का लाभ ले पाएंगे अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो ही। जी हाँ, किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति सबसे अधिक कहाँ होती है? जी फ्रेंड्स, किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति जो होती है सबसे अधिक कहाँ होती है? दोनों किनारों पे, मध्य पे, चुंबकीय अक्ष पे या सभी जगह समान होती है? तो राइट आंसर यहाँ से होगा साथियों ऑप्शन नंबर ए। जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर होगा। ध्यान देंगे, ऑप्शन नंबर ए दोनों किनारे पे जो होता है चुंबक की आकर्षण शक्ति सबसे अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन। जी हाँ फ्रेंड्स, सारे प्रश्न जो है चुंबकत्व चैप्टर से ही लिया गया है। किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति सबसे कम कहाँ होती है? जी हाँ, किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति जो होती है साथियों सबसे कम कहाँ होती है? दोनों किनारों पे, मध्य में, चुंबकीय अक्ष पे, ये सभी जगह समान रहती है। तो राइट आंसर क्या होगा साथियों यहाँ से ऑप्शन नंबर बी, मध्य में जो होता है। जी हाँ, कोई चुंबक है जैसे नॉर्थ और साइड में ज्यादा होता है और मध्य में जो होता है साथियों यहाँ पे मध्य में क्या होता है, आकर्षण शक्ति सबसे कम होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो right answer option number B right answer. Next question. जी हाँ फ्रेंड्स, नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है? जी हाँ, चुंबकीय क्षेत्र का जो मात्रक होता है साथियों क्या होता है? गॉस, वेबर, हेनरी या डोमेन। राइट आंसर होगा साथियों यहाँ से ऑप्शन नंबर ए गॉस। जी हाँ, चुंबकीय क्षेत्र का जो मात्रक होता है वह गॉस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन। जी हाँ सारे फ्रेंड्स सही आंसर्स लगाएंगे, अगर राइट आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर कर लेंगे। जी फ्रेंड्स, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है। जी हाँ, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है वेबर, गॉस, हर्ट्ज या डोमेन। जी फ्रेंड्स, तो चुंबकीय फ्लक्स का जो मात्रक है वह होता है साथियों वेबर। ऑप्शन नंबर यहाँ से ए राइट आंसर। जी हाँ, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक वेबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी हाँ फ्रेंड्स, नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से कौन लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है? ध्यान देंगे कौन सा होगा लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है, लोहा, निकेल, तांबा या कोबाल्ट। जी फ्रेंड्स, तो लौह चुंबकीय पदार्थ जो नहीं पूछ रहा है तो नहीं है यहाँ पे तांबा। जी हाँ, तांबा लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है, तो option number C right answer हो जाएगा सेवन का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे और ये नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। जी हाँ फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन अनुचुंबकीय पदार्थ है? जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन अनुचुंबकीय पदार्थ है? हाइड्रोजन, निकेल, ऑक्सीजन या कोबाल्ट। तो राइट आंसर से यहाँ से होगा साथियों आपका ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा, ऑक्सीजन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। जी हाँ, लौह चुंबकीय पदार्थ के भीतर परमाणुओं की असंख्य अति सूक्ष्म संरचनाओं को क्या कहा जाता है? ध्यान देंगे साथियों, राइट आंसर क्या होगा? लौह चुंबकीय पदार्थों के भीतर परमाणुओं के असंख्य अति सूक्ष्म संरचनाओं को क्या कहा जाता है? परिनालिका, टोराइड, डोमेन या इनमें से कोई नहीं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो राइट आंसर से यहाँ से होगा ऑप्शन नंबर सी, क्या कहा जाता है? तो उसे डोमेन कहा जाता है। जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। सारी कंफ्यूजन को यहाँ से दूर कर लेना है और अपनी प्रिपरेशन को यहाँ से चेक करना साथियों कि आपका मार्क्स कितना है, आपका स्कोर कितना है। जी हाँ, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक बने रहे और सारे प्रश्न का लाभ ले। जी हाँ, प्रश्न आपके स्क्रीन पे, अस्थायी चुंबक किस पदार्थ का बना होता है? वह होता है। जी हाँ साथियों, अस्थायी चुंबक जिस पदार्थ का बना होता है वह होता है, क्या कहलाएगा? फेरोमैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक, एंटी फेरोमैग्नेटिक या इनमें से कोई नहीं। जी फ्रेंड्स, तो अस्थायी चुंबक जिस पदार्थ का बना होता है वह होता है फेरोमैग्नेटिक। ऑप्शन नंबर यहाँ से ए आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, option number A right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। जी हाँ फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, मुक्त रूप से निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में टिकती है? जी हाँ साथियों, मुक्त रूप से निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में टिकती है? उत्तर पश्चिम, उत्तर दक्षिण, उत्तर पूर्व या उत्तर पश्चिम दिशा। तो राइट आंसर यहाँ से होगा साथियों आपका ऑप्शन नंबर बी, उत्तर दक्षिण। जी हाँ, उत्तर दक्षिण, ऑप्शन नंबर यहाँ से बी बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रश्न है आपकी स्क्रीन पे, चुंबकीय कंपास की सुई किस ओर इंगित करती है? जी हाँ, चुंबकीय कंपास की जो सुई होती है यह किस ओर इंगित करती है? चुंबकीय उत्तर, चुंबकीय दक्षिण, ठीक है, चुंबकीय उत्तर और दक्षिण, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा साथियों यहाँ से ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर, चुंबकीय उत्तर और चुंबकीय दक्षिण, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका। ठीक है, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और ये नेक्स्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से कौन एक अनु अचुंबकीय पदार्थ है? जी हाँ सर फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन एक चुंबकीय पदार्थ है? लोहा, कोबाल्ट, निकिल या पीतल। राइट आंसर क्या होगा साथियों? तो राइट आंसर यहाँ से होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, पीतल। जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर होगा। ध्यान देंगे सभी साथी, option number D right answer. Next question, जी फ्रेंड्स, एक स्वतंत्र रूप से लटका हुआ चुंबक सदैव ठहरता है। एक स्वतंत्र रूप से लटका हुआ चुंबक सदैव ठहरता है किस दिशा में? उत्तर पूर्व, उत्तर पश्चिम, उत्तर दक्षिण या उत्तर पश्चिम दिशा में? जी हाँ फ्रेंड्स, तो राइट आंसर यहाँ से होगा आपका ऑप्शन नंबर सी उत्तर दक्षिण दिशा में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर है। और इससे पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है, तो एग्जाम्स में इससे पता चलता है कि बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पूछे गए प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रश्न आपके स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक में अनुचुंबकीय पदार्थ है? जी हाँ, लोहा, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन। निम्नलिखित में से कौन एक प्रकृति में अनुचुंबकीय है? जी हाँ, तो राइट आंसर यहाँ से क्या होगा साथियों? ऑप्शन नंबर सी ऑक्सीजन। जी हाँ, ध्यान देंगे, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा, option number C. Next question की ओर चलेंगे फ्रेंड्स, और ये रहा नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन विद्युत अचुंबकीय है? ध्यान देंगे, और जस्ट अभी प्रश्न आया है, अगर वो प्रश्न ध्यान से देखेंगे तो ये प्रश्न का राइट आंसर जरूर बताएंगे साथियों। निम्नलिखित में से कौन विद्युत अचुंबकीय है? जी हाँ, निकेल, कोबाल्ट, ऑक्सीजन या तांबा। राइट आंसर साथियों क्या होगा? तो राइट आंसर यहाँ से होगा ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, विद्युत अचुंबकीय पूछ रहा है ना, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी हाँ फ्रेंड्स, प्रश्न है चुंबकीय यामोत्तर और भौगोलिक यामोत्तर के बीच के कोण को क्या कहते हैं? जी हाँ, सारी कंफ्यूजन दूर करना है आपको यहाँ से। चुंबकीय यामोत्तर और भौगोलिक यामोत्तर के बीच के कोण को क्या कहते हैं? चुंबकीय नीति, चुंबकीय आघूर्ण, चुंबकीय दिक्पात या इनमें से कोई नहीं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो राइट आंसर यहाँ से होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ, ध्यान देंगे, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा, चुंबकीय दिक्पात। ठीक है, राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा धातु चुंबक द्वारा आकर्षित नहीं होता है? जी हाँ, कौन सा धातु है जो चुंबक के द्वारा आकर्षित नहीं होता है? लोहा, निकेल, कोबाल्ट या एल्युमिनियम। तो राइट आंसर होगा साथियों यहाँ से ऑप्शन नंबर डी एल्युमिनियम। जी हाँ, एल्युमिनियम धातु जो है चुंबक के द्वारा आकर्षित नहीं होता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन प्रतिचुंबकीय है? जी फ्रेंड्स, निम्न में से कौन जो है प्रतिचुंबकीय है? लोहा, विस्मत, कोबाल्ट या एल्युमिनियम। राइट आंसर साथियों यहाँ से होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, ध्यान देंगे, कौन प्रतिचुंबकीय है? तो ऑप्शन नंबर बी बिस्मथ। जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये रहा नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। जी हाँ फ्रेंड्स, किसी चुंबकीय पदार्थ को विचुंबकीय किया जा सकता है किस प्रकार? किसी चुंबकीय पदार्थ को विचुंबकीय पदार्थ बनाया जा सकता है कैसे साथियों? हथौड़ी से पीट कर, गर्म करके, उपयुक्त में से दोनों या इनमें से कोई नहीं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आप ऑप्शन नंबर सी सही लगा सकते हैं। जी हाँ, हथौड़ी से पीट पीट कर भी विचुंबकीय किया जा सकता है और गर्म करके भी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ से आपका सी राइट आंसर हो जाएगा साथियों, दोनों। ठीक है, जी फ्रेंड्स, और नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम अवलोकित किया गया। जी हाँ, किसके द्वारा किया गया? विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव जो सर्वप्रथम अवलोकित किया गया वो किसके द्वारा? हेनरी द्वारा और स्टैंड द्वारा या फैराडे द्वारा या वोल्टा द्वारा। जी हाँ, तो राइट आंसर क्या होगा साथियों? यहाँ से राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी और स्टेड द्वारा। जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट, सॉरी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका, ध्यान रखेंगे सभी लोग, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, ध्रुवों पर नमन कोण का मान कितना होता है? जी फ्रेंड्स, ध्रुवों पे नमन कोण का मान कितना होता है? सारे साथी राइट आंसर करेंगे अगर जानते हैं तो। जी हाँ, zero degree Celsius, zero degree sorry Celsius नहीं है, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री। जी हाँ, तो ध्रुवों पर जो नमन का कोण होता है साथियों, नमन कोण वह कितना होता है? तो वह होता है नाइन्टी डिग्री। जी हाँ, ध्यान रखेंगे कितना, नाइन्टी डिग्री। ऑप्शन नंबर यहाँ से D right answers. Next question, जी हाँ फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, मुक्त रूप से लटकी चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण बनाता है। ध्यान देंगे राइट आंसर क्या होगा साथियों, मुक्त रूप से लटकी चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण बनाती है, बीस डिग्री का, सोलह डिग्री का, अठारह डिग्री का या पंद्रह डिग्री का। जी हाँ फ्रेंड्स, तो राइट आंसर यहाँ से होगा आपका ऑप्शन नंबर सी अठारह डिग्री का। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा अठारह डिग्री का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स, और ये रहा नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। जी हाँ, नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे, एक स्थिर चुंबक हमेशा दर्शाती है। जी हाँ फ्रेंड्स, एक स्थिर चुंबक जो है हमेशा क्या दर्शाती है? उत्तर उत्तर दक्षिण दक्षिण, उत्तर दक्षिण तथा दक्षिण उत्तर, पूर्व पूर्व तथा पश्चिम पश्चिम, इनमें से कोई नहीं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो राइट आंसर होगा यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए उत्तर उत्तर तथा दक्षिण दक्षिण, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर होगा। और ये सारे प्रश्न पूछे गए प्रश्न है, ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है आने वाले EXAMS के लिए, तो सभी लोग राइट आंसर बताएंगे क्या हो जाएगा। जी हाँ, फ्लक्स घनता और चुंबकीय क्षेत्र की क्षमता का अनुपात किसी माध्यम में होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, फ्लक्स घनता और चुंबकीय क्षेत्र की क्षमता का जो अनुपात होता है किसी माध्यम में होता है। तो राइट आंसर यहाँ से क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या कहलाता है? तो पारगम्यता। ऑप्शन नंबर यहाँ से डी आपका राइट आंसर होगा, option number D. Next question की ओर चलेंगे फ्रेंड्स, और ये रहा नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। जी हाँ, वह क्रिया जिसके द्वारा अधातु को अचुंबकीय बनाया जाता है कहलाती है। ध्यान देंगे राइट आंसर क्या होगा? वह क्रिया जिसके द्वारा अधातु को अचुंबकीय बनाया जाता है कहलाती है। जी हाँ, तो वह क्या कहलाती है साथियों? वह कहलाती है डीमैग्नेटाइजेशन। जी हाँ, डीमैग्नेटाइजेशन। ऑप्शन नंबर यहाँ से ए आपका राइट आंसर होगा साथियों, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, कंफ्यूजन नहीं होना, सारे कंफ्यूजन को यहाँ से दूर कर लेना है। जी फ्रेंड्स, प्रश्न आपके स्क्रीन पे, चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? जी हाँ, चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? पूर्व, पश्चिम, उत्तर या आकाश। जी फ्रेंड्स, तो राइट आंसर यहाँ से होगा आपका ऑप्शन नंबर सी उत्तर की ओर। जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी हाँ फ्रेंड्स, चुंबकीय विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमों का उपयोग निम्न में से किसको बताने के लिए उपयोग किया जाता है? ध्यान देंगे राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमों का उपयोग निम्न में से किसको बताने के लिए किया जाता है? धारामापी, वोल्ट मीटर, विद्युत मीटर या जनित्र। तो राइट आंसर यहाँ से होगा साथियों आपका ऑप्शन नंबर डी जनित्र। जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर होगा जनित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे और ये रहा नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। जी हाँ फ्रेंड्स, dynamo के कार्य करने का सिद्धांत है। ध्यान देंगे, dynamo का जो कार्य करने का सिद्धांत है वह किसके प्रभाव पे है? ताप विद्युत प्रभाव, विद्युत चुंबकीय प्रभाव, धारा का चुंबकीय प्रभाव या ऊर्जा संरक्षण। जी हाँ फ्रेंड्स, तो राइट आंसर यहाँ से होगा dynamo का जो कार्य करने का सिद्धांत है वह है विद्युत चुंबकीय प्रभाव, वह है विद्युत चुंबकीय प्रभाव। ऑप्शन नंबर यहाँ से बी आपका राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत मोटर निम्न में निम्न सिद्धांत के अनुसार करती है। जी हाँ, विद्युत मोटर जो काम करती है वो किसके सिद्धांत पे कार्य करती है साथियों? फैराडे के नियम, लेंज का नियम, ओम का नियम या फ्लेमिंग का नियम। जी फ्रेंड्स, तो विद्युत मोटर का सिद्धांत जो कार्य करती है वह कार्य करती है फैराडे के नियम। यहाँ से ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर होगा साथियों, option number A. Next question की ओर चलेंगे और ये नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। जी हाँ, ट्रांसफार्मर, जी हाँ साथियों, ट्रांसफार्मर में, जी हाँ ट्रांसफार्मर में यहाँ से हो जाएगा साथियों क्रोड। ठीक है, ट्रांसफार्मर में क्रोड बनाने के लिए निम्नलिखित पदार्थ में से कौन सा अधिक उपयुक्त होता है? जी हाँ, नरम लोहा, निकेल, तांबा, स्टेनलेस स्टील। तो राइट आंसर साथियों यहाँ से होगा आपका ऑप्शन नंबर ए नरम लोहा। जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा यहाँ से। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे और ये रहा नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। जी हाँ, ट्रांसफार्मर का सिद्धांत आधारित है। जी हाँ फ्रेंड्स, ट्रांसफार्मर का सिद्धांत आधारित है किस पे आधारित है? चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे, चुंबकीय विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे, स्वप्रेरण के सिद्धांत पे या अनयन प्रेरण के सिद्धांत पे। जी हाँ, राइट आंसर साथियों यहाँ से होगा आपका ऑप्शन नंबर बी चुंबक विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे आधारित है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ से बी बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये रहा नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। जी हाँ, लेंज का नियम है। जी फ्रेंड्स, लेंज का नियम है द्रव्यमान संरक्षण का, संवेग संरक्षण का, ऊर्जा संरक्षण का या द्रव्यमान और ऊर्जा संरक्षण का। जी हाँ, तो राइट आंसर यहाँ से होगा साथियों लेंज का जो नियम है ऊर्जा संरक्षण का। जी हाँ, ऑप्शन नंबर यहाँ से सी आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव हो तो तीसरा, सॉरी, यदि किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव हो तो तीसरा ध्रुव कहलाता है। हाँ जी, ध्यान देंगे, राइट आंसर क्या होगा? ज्यादातर दो ध्रुव होते हैं, बट यदि किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव हो तो तीसरा ध्रुव क्या कहलाएगा? जी फ्रेंड्स, अतिरिक्त ध्रुव, यादृच्छिक ध्रुव, दोषपूर्ण ध्रुव या परिणामी ध्रुव। तो राइट आंसर यहाँ से होगा साथियों ऑप्शन नंबर डी परिणामी ध्रुव ध्रुव। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, यदि किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव हो तो वह तीसरा ध्रुव क्या कहलाएगा? तो परिणामी ध्रुव कहलाएगा। ठीक है, तो right answer option number D. Next question की ओर चलेंगे और ये रहा नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। जी हाँ फ्रेंड्स, नेक्स्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पे। पृथ्वी एक बहुत बड़ा चुंबक है, इसका चुंबकीय क्षेत्र किस किसी दिशा में विस्तृत होता है? जी हाँ, किस दिशा में विस्तृत होता है? राइट आंसर करेंगे।
जी हाँ, पूर्व से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व, उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर। तो राइट आंसर होगा साथियों, पृथ्वी एक बहुत बड़ा चुंबक है, इसका जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होता है वह किस दिशा में होता है? तो राइट आंसर यहाँ होगा साथियों दक्षिण से उत्तर। जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी ध्यान रखेंगे, option number D right answer होगा, कंफ्यूजन नहीं होना है। साथियों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कर लीजिएगा। जी हाँ, लाइक जरूर कर लीजिएगा और इस चैनल पे अगर आप नए आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। जी हाँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इस तरह के वीडियो कंटिन्यू मिलते रहेगी। जी हाँ फ्रेंड्स, आपके स्क्रीन पे राइट आंसर अगर आप जानते हैं तो जरूर कमेंट करके बता सकते हैं कि लोहा का क्यूरी ताप होता है। जी हाँ, लोहा का क्यूरी ताप कितना होता है? राइट आंसर 450 डिग्री सेल्सियस, 575 डिग्री सेल्सियस, 935 डिग्री सेल्सियस या 735, 780 डिग्री सेल्सियस। राइट आंसर साथियों यहाँ से होगा ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, option number D, option number D यहाँ बिल्कुल राइट आंसर होगा। लोहा का जो क्यूरी ताप होता है 780 डिग्री सेल्सियस होता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन और ये रहा आपके स्क्रीन पे। चुंबक निम्नलिखित गृह उपकरणों में से किसका आवश्यक भाग है? जी हाँ, चुंबक निम्नलिखित गृह उपकरण उपकरणों जो है किसका आवश्यक भाग है? बुलाने की घंटी, पंखा, धुलाई मशीन या उपयुक्त में से सभी। तो राइट आंसर यहाँ से होगा साथियों आपका ऑप्शन नंबर डी, सभी में चुंबक का काम होता है, तो option number D right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी हाँ फ्रेंड्स, विषुवत रेखा पे नति कोण का मान कितना होता है? ध्यान देंगे, विषुवत रेखा पे नति कोण का जो मान होता है वह कितना होता है? जीरो डिग्री सेल्सियस, नब्बे डिग्री सेल्सियस, एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस या पैंतालीस डिग्री सेल्सियस। जी हाँ फ्रेंड्स, तो राइट आंसर यहाँ से होगा जीरो डिग्री। जी हाँ, सॉरी सेल्सियस नहीं था, तो राइट आंसर क्या होगा? विषुवत रेखा पे नति कोण का जो मान होगा वह कितना होगा साथियों? जीरो डिग्री होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। चूंकि सेल्सियस जो है वह ताप का मात्रक है। जी प्रश्न आपके स्क्रीन पे, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं होनी चाहिए। जी फ्रेंड्स, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में जो बल रेखाएं होनी चाहिए वह कितना होना चाहिए? अभिसारी, अपसारी, एक दूसरे के समानांतर या प्रतिच्छेद। जी हाँ, तो राइट आंसर यहाँ से होगा साथियों आपका ऑप्शन नंबर सी, एक दूसरे के समानांतर होना चाहिए। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं जो होनी चाहिए वह एक दूसरे के समानांतर होना चाहिए। Option number C right answer. Next और लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। जी हाँ, दिग्सूचक का प्रयोग किसका पता लगाने के लिए नहीं किया जा सकता है? जी फ्रेंड्स, दिग्सूचक का प्रयोग किसका पता लगाने के लिए नहीं किया जा सकता है? जी हाँ, तो चुंबकीय उत्तर दक्षिण दिशा, चुंबकीय की ध्रुवता, चुंबक की शक्ति और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। तो राइट आंसर होगा साथियों, दिग्सूचक का जो प्रयोग है चुंबक की शक्ति को पता लगाने के लिए नहीं किया जा सकता। यहाँ से option number C right answer, option number C बिल्कुल राइट आंसर। तो उम्मीद करता हूँ कि साथियों आपको ये वीडियो आप पसंद आई होगी और अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक जरूर कर लीजिएगा साथियों और अपने फ्रेंड्स के बीच में भी शेयर कर लीजिएगा। चूँकि यहाँ पे साथियों आपको गणित, रीजनिंग, जनरल साइंस और जनरल नॉलेज और प्रीवियस के क्वेश्चंस भी बताए जाते हैं। अभी जो बताए जा रहे हैं सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस ही हैं, तो इसे आप लोग जरूर देखा कीजिए, ठीक है। और लास्ट में आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने फ्रेंड्स के बीच भी इसे शेयर कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, फिर मिलते हैं हम लोग नई वीडियो में नई जोश, नई एनर्जी, नई मॉर्निंग के साथ। तब तक नमस्कार, अपने आसपास स्वच्छता बनाए रखेंगे। धन्यवाद।